हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel treasure of study में। दोस्तों आज की इस video में हम बायोलॉजी की जो हमारी 500 प्लस क्वेश्चंस की जो सीरीज़ चल रही थी उसका next part करने जा रहे हैं। ये हमारा पार्ट टू होगा इस सीरीज़ का। पार्ट वन हम पहले कर चुके हैं। अगर आपने वह video हमारा नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन में क्लिक करके वह video देख सकते हैं। दोस्तों बायोलॉजी की ये जो सीरीज़ है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आने वाले सभी exams CGL, CPO, CHSL, railway, NTPC, Haryana clerk, Haryana police, Delhi police, इन सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो हार्वे ने सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया था। अगला क्वेश्चन है, पेसमेकर का संबंध किससे है? फेफड़ा, हृदय, गुर्दा, दिमाग। तो पेसमेकर का संबंध जो होता है वो हृदय से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो गति प्रेरक भी हृदय से संबंधित होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्तदाब कहते हैं? तो धमनी की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्तदाब कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? सोते समय रक्तदाब घटता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? तो हमारे जो इंसान होता है उसके शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए 0.8 सेकंड लगता है। इसका मतलब एक मिनट में दिल कितनी बार धड़कता है? 72 बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वस्थ, अगला क्वेश्चन वही है, स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है 72 टाइम्स। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? तो मानव हृदय में चार कोष्ठक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है? तो नाड़ी दर धमनी से मापा जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शरीर की विशालतम धमनी है। तो एरोटा जो होती है वो शरीर की सबसे बड़ी धमनी होती है। आर्टरी बोलते हैं इंग्लिश में धमनी को, आर्टरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में पाई जाने वाली धातु है। तो रक्त में क्या पाया जाता है? लोहा यानी आयरन होता है रक्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? तो रक्त का शुद्धिकरण किडनी के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? डायलिसिस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण जो होता है वो हमारा ब्लड रेड कलर का होता है। ऑप्शन डी सही आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में होता है लोहा होता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो आरबीसी यानी रेड ब्रश ब्लड ब्लड कार्पसल्स का महत्वपूर्ण घटक होता है हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का कार्य है, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? ऑक्सीजन लेके जाना होता है। अगला क्वेश्चन है, किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले ले जाया जाता है? तो लोहित कोशिकाओं के द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? तो प्लीहा जो होता है वो रुधिर बैंक का कार्य करता है। ऑप्शन ए प्लीहा इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान होता है। ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। केमिस्ट्री के अंदर भी पीएच वैल्यू जब पूछते हैं तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? Seven point four. Next question है, उपस्थित और हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व होता है, क्या होता है? कैल्शियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो टाइफाइड से आंतें हमारी प्रभावित होती हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। तो लोहे की कमी से एनीमिया रोग होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। सीमेंट और अस्थियां दोनों में विद्यमान तत्व है, क्या होता है? कैल्शियम जो होता है वो सीमेंट और अस्थियां दोनों में होता है। अगला क्वेश्चन होता है, मनुष्य के शरीर को सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी है। तो जबड़ा जो होता है वो सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी पेशियों में स्वस्पंदन का गुना का गुण पाया जाता है? तो हृदय में स्वस्पंदन का गुण पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होती है? तो लैक्टिक एसिड के कारण थकान महसूस होती है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों में से कार्निया किसका भाग है? तो कार्निया किसका पार्ट होता है? आँख का एक पार्ट होता है, हमारी आई का पार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेत्रदान में आँख का कौन सा अंग प्रयुक्त किया जाता है? तो कार्निया को ही डोनेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग द्वारा किया जाता है? आइरिस के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, आँख के किस भाग में वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना में वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों के विभेद के लिए उपस्थित होते हैं कॉन्स। अगला क्वेश्चन है, त्वचा का रंग किसके कारण होता है? तो मेलानिन के कारण त्वचा का रंग होता है, और मेलानिन की कमी से ही जो हमारे बाल होते हैं वो सफ़ेद हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? तो तलुए पर जो त्वचा होती है वो सबसे मोटी होती है, तलवे पर, यानी पैर के नीचे का जो हिस्सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? मानव के शरीर का सबसे बड़ा अंग है चमड़ा। अगला क्वेश्चन है, मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक है मेलानिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वचा की ऊपरी सतह कहलाती है, क्या कहलाती है? एपिडर्मिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है? तो दंतवल्क यानी जबड़ा जो होता है वो सबसे अधिक कठोर होता है। मनुष्य के आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिसमें जीवाणु मर जाते हैं? लाइसोसोम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जाता? तो मस्तिष्क का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता, यानी इसका ट्रांसप्लांट नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनरुत्थान को प्रदर्शित करता है? यकृत करता है, लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्राणी के शरीर के समस्त भार का अधिकांश भाग होता है? जल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के रक्त में कौन सा सर्व समूह सर्वदाता है, यानी जो सभी को डोनेट कर सकता है? जो ओ जो होता है वो सर्वदाता होता है और ए बी जो होता है वो रेसिपेंट होता है, यानी किसी से भी ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन के रसों में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो 1350 ग्राम का होता है मानव का मस्तिष्क। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, नोट कर लीजिएगा इसे। अगला क्वेश्चन है, सामान्य मानव शरीर का तापक्रम होता है, यानी ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120/80 एच जी होता है, M M H G. Next question है, रक्त शुद्ध करने वाला अंग है? वक्र जो होता है वो रक्त शुद्ध करने का काम होता है।
मानव के हृदय में कितने वाल्व होते हैं? तो मानव के हृदय में कितने वाल्व होते हैं? चार वाल्व होते हैं। अगला क्वेश्चन है, ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो मस्तिष्क की गति दर्ज करने के लिए ईईजी का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय में कक्षा की संख्या है चार कक्ष होते हैं इसमें, यानी चार वाल्व होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? तो ए बी जो होता है वो सर्वग्राही होता है, यानी किसी से भी ले सकता है, रेसिपिएंट होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एक जीव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक चौबीस है? तो मानव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक होती है और वो कितनी होती है? Twenty four. अगला क्वेश्चन है, आयोडीन युक्त हार्मोन है, तो थायरॉक्सिन जो होता है वो आयोडीन युक्त होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पृच्छ कौन सी संरचना में संलग्न होता है? तो बृहदांत्र में संलग्न होता है। अगला क्वेश्चन है, सामान्य व्यक्ति में दिल की धड़कन की औसत दर क्या होती है? सेवेंटी टू होती है, यानी एक मिनट में सेवेंटी टू बार ये दिल धड़कता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण शरीर के द्रव्यमान का कितने प्रतिशत रक्त की मात्रा होती है? तो सात परसेंट रक्त की मात्रा होती है। अगला क्वेश्चन है, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो कैल्शियम की मुख्य भूमिका होती है रक्त जमने में। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा? तो इस ये ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। तो उसका रक्तदाब क्या हो जाएगा? बढ़ेगा। अगर त्रिज्या कम होती है तो रक्तदाब बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी मानव हार्मोन में आयोडीन मिश्रित होता है? थायरॉक्सिन में। अगला क्वेश्चन है, निषेचित अंडाणु के इम्प्लांटेशन के लिए गर्भाशय कौन सा हार्मोन तैयार करता है? एस्ट्रोजन तैयार करता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या होती है तो छः सौ उनतालीस होती है पेशियों की कुल संख्या। मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती हैं? तो इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? कशेरुकी रज्जु में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट टाइम SSC CGL के एग्जाम में ये पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा परितंत्र है, तो सागर जो है वो संसार का सबसे बड़ा परितंत्र है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वायु एवं जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव कहलाता है, अपरदन कहलाता है।
अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोफाइट कहते हैं एक जलीय पौधे को क्या बोलते हैं? हाइड्रोफाइट। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुदित है? इसका आंसर होगा करील, यानी ये सिर्फ भूमि में ही हो जाता है, मरुस्थल में, इसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है वायु। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकरण कौन है? तो हरे पौधे जो हैं वो सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपीफाइट्स बहुत अधिक विकसित होती है, ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पर निर्भर करते हैं, यानी यांत्रिक मदद हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं जोरोफाइट्स। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिक निकाय की संकल्पना को प्रतिपादित किया था किसने किया था? ग्रीनेल्स ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है समुद्र जो है सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है। कौन सा कृषि कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है? कार्बनिक कृषि। अगला क्वेश्चन है, धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष है तो नीम का वृक्ष जो होता है वो डस्ट पॉल्यूशन को रोकने के लिए सबसे अच्छा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है अंटार्कटिका के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक तापन के फलस्वरूप हो सकता है, क्या हो सकता है? तटरेखा में परिवर्तन हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, मानव जात जनित पर्यावरण प्रदूषण कहलाते हैं परजैविक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? सौर। सौर ऊर्जा में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है क्योंकि इसमें डायरेक्ट सनलाइट के थ्रू ही बिजली बनाई जाती है, यानी ऊर्जा बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? यानी सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण होता है जेट की उड़ान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? तो उसे क्या बोलते हैं? डर्मेटोलॉजी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। ऐसे क्वेश्चन इंग्लिश में भी पूछे जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए वहाँ भी यूज़फुल रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किया जाता है इम्यूनोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं? सीरोलॉजी बोलते हैं उसे। अगला क्वेश्चन है, मछलियों से संबंधित अध्ययन है, क्या क्या बोलते हैं? इक्विथोलॉजी कहा जाता है मछलियों के संबंधित अध्ययन को। अगला क्वेश्चन है, वंशागति के नियमों के अध्ययन को कहते हैं आनुवंशिकी। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के वातावरण को सुधारने के से नस्ल सुधारने सुधारना कहलाता है यूथेनिक्स। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है ऑन्कोलॉजी। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जेनेटिक्स में आनुवंशिकता एवं गुणसूत्र का अध्ययन किया जाता है। पारिस्थितिक विज्ञान इकोलॉजी किससे संबंधित है? शरीर संरचना और वातावरण से संबंधित है इकोलॉजी। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है डेमोग्राफी, यानी डेमो का मतलब जो होता है वो जन से होता है, जन यानी लोगों से, तो डेमोग्राफी क्या हो गया? जनसंख्या का अध्ययन। अगला क्वेश्चन है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुइस पाश्चर ने की थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? लिस्टर जो हैं वो आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक हैं। अगला क्वेश्चन है, किसके द्वारा आनुवंशिकता के विज्ञान को आनुवंशिकी कहा गया? तो वॉटसन के द्वारा आनुवंशिकता के विज्ञान को आनुवंशिकी कहा गया। नेक्स्ट है, रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है एग्जाम में। तो रक्त समूह यानी ब्लड ग्रुप्स का जो आविष्कार किया था वो किसने किया था? लैंडस्टीनर ने। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? तो डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा हृदय का पहला ट्रांसप्लांटेशन किया गया था। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? चेचक से जुड़े हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी रिपीटेड भी है। अगला क्वेश्चन है, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो डार्विन के द्वारा विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। तो डार्विन ने ही हमें बताया था कि मनुष्य की उत्पत्ति कैसे हुई थी, कैसे वो बंदर से और इंसान बना था। अगला क्वेश्चन है, हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? मेयर ने हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? एपिथेलियम ऊतक जो हैं वो सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं। तो दोस्तों ये video यहीं पे ख़त्म होती है। जल्दी इसका आपको नेक्स्ट पार्ट भी मिल जाएगा। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको ये video कैसी लगी। आप डेली करंट अफेयर्स के लिए हमारा इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स।